अगर हम रोजाना सुभा या शाम को सिर्फ एक घंटा पैदल चले तो हमें दिल से जुड़ी बिमारिया, स्ट्रोक, टाइप टू डियाबिटीज, ओस्टियो प्रोसिस और कैंसर जैसी कई खतरनाग बिमारिया होने का खतरा कम होता है। हमारी हडियों में मजबूती आने लगती है और साथी बोन डेंसिटी इंप्रूव होती है। पैदल चलने से हमारी mental health improve होती है, हमारे शरीर में dopamine और serotonin नमक hormone रिलीज होते हैं, जो हमारी tension, depression और stress को दूर करते हैं, साथ ही हमारे mood को अच्छा बनाते हैं. हमारे sleeping pattern में सुधार होने लगता है, जो लोग time से नहीं सो पाते या जिनको कम नींद आती है, ऐसे में रोजाना पैदल चलने से एक अच्छी और गहरी नींद आने लगती है, पैदल चलने से blood circulation में improvement होती है और blood pressure control में रहता है, रोजाना पैदल चलने से calories burn होती है, जिससे हम में वजन कम करने में काफी मदद मिलती है, WHO के मताबिक एक adult को दिन में कम से कम 4-5 km की सैर करनी चाहिए, और अगर आप सुभा या शाम को सैर नहीं कर सकते, तो आप दिन में बीच-बीच में पैदल चलने की कोशिश कर सकते हो, और अगर आपको आसपास की दुकान से कोई इस्तमान लाना है, तो आप वीकल का इस्तिमाल करने की बजाए, पैदल जाना प्रैफर करें,